राजस्तान का क्या होगा तो बढ़िया चीजडियों से हमिए फिसल करके गिर गए तो ध्यान रखेगा जब तुम तुमने तुमने तुम्हारी मैनत से सीडियां चड़े थे अगली बार इस बार फिसल गे तो अगली बार फिर चड़ जाओगे कोई दिकत नहीं है लेकिन जो बंदे इस बार गलत तरीके से जो लिप्ट के माध्यम से उपर चड़े हो जिनकी लिप्ट उपर से नीचे गिरिया ना वो नेक्स टाइम सीडियों से नहीं चड़ पाएंगे यह मेरी गारंटी है के लिए आप लोगों ने अपनी मंजिल तक अपने कदम बढ़ा बढ़ा के चला है तुमने रोजमरा जिंदगी में एक कदम बढ़ाया राजस्तान शियोचो की तरब तुम कैसे बढ़े हो सरम राजस्तान शियोचो की तरब य है या नहीं है अभी तक कोई finalized decision नहीं हुआ तुम लोग यहां से फिसल के यहां वापस आ गए तो ध्यान रखेगा मेरे भाई जो पहली वार यहां से यहां जा सकता है वो दूसरी बार भी जा सकता है उसे किसी माईकल नाल में उकात नहीं है जो रोक लेगा जो इस बार ग हलत रास्ता होता है चोरी का माल मोरी में जाता है किसी भी आलत में वह वापस नहीं चड़ पाएंगे जिनें अपने कदमों की काबिलियत वे विश्वास होगा वो definitely जाएंगे और तुम कर सकते हो कि लिए ध्यान रखेगा अपने अपने उपर विश्वास करें कि सर पिछल वार किसी ने मदद थोड़ी की तो नेक्स्ट वार फिर निकालूंगा इस बार नहीं इस बार अब की बार हाँ सलेक्शन पार तो इस बार सलेक्शन निकाल के दिखाएंगे तो गपराने की कदाची तावी शक्ता नहीं है लोग टोकते रहेंगे और ध्यान रखेगा कुट वी बार भी मेरी उकात थी इस बार मेरी आग और बढ़ गई है इस बार मेरी आग और बढ़ गई है आप लोगों ने अगर क्रिकेट का मेस देखा होगा लड़के सारे देखते हैं लड़कियों का पता नहीं सचीन तेंदूलकर नाम जरूर सुना होगा सचीन तेंदूलकर किरेट का भगवान बोला जाता है ठीक होंने जब भी बोला जाता था उनका बैट के माधयम किसी माई के LAL में इतनी वकात नहीं है Whisky Us Tech को दुनिया सलाम करती हैं संगर्ष कभी दबता नहीं है दोस्त और न तो किसी के कहने से संगर्स बढ़ता है और न किसी के कहने से हड़ता है जो एक्चल में मेनत करेगा उसका परिणाम बोलेगा तो दो चीज़ें जिन्दगी में सामने वाले को ये शौप नहीं करें कि मैं 8 गंटे 10 गंटे 12 गंटे 16 गंटे 27 गंटे पढ़ता हूं नहीं मेरे दोस्त अगर तू 4 गंटे पढ़ रहा है तो तो नहीं पढ़ रहा है तो तेरे लिए नहीं पढ़ रहा है और अगर तू 6 गंटे पढ़ रहा है तो तेरे लिए लेकिन दुनिया क्या देखेगी सिर्फ परिणाम देखेगी और आप defense mechanism कोई काम में मतले ना जिंदगी में कोई सांतो ना काम मतले ना जब तुम्हें सान उभूतियां पसंद आना शुरू हो गई न तो फिर selection दुनिया के किसी भी कौने में नहीं है ध्यान रखेगा जब तुमने है ठान लीना तो अगले में भजीर निकाल दोगे और अगर तुमने सांतो ना लेना शुरू कर दी कि जैसे कि मामा जी आए या ममी पापा है ममी पापा आकर के बोला कि बेटा या बेटी तुने बहुत मेनत किये तेरी कोई कमी नहीं है एक्जाम का फेलियर है परस करने वालों में तो यह काम नहीं लेनी है आपको यह बोलना है कि नहीं ममी बापा मेरे अंदर कमी थी में एजे नर्सिंग ऑफिसर जो हो चीजें जितनी डिजरू करना था अभी तक मैं नहीं पहुंच वाया हूं इस बार मेनत करूंगा और उन से उपर निकल जाओंगा कर कर लो उकाद यार कोपीपेस्ट वाले कितना क्या कोपीपेस्ट कर लेंगे उनकी ओकाद मजा तो तब आए कि पेपर बिक जाए और तुम फिर भी सलेक्शन निकाल दो और वो निकम में वैसा ही रह जाए इससे कहते हैं गूगल को हैं कराना और यह परिणाम में ला करके द दिखा देंगे ताकि जो हो जान रखेगा तो यह जो लिप्ट से चड़ने वाले ना यह एक वार गिरने के बाद वापस से इनकी उकात नहीं है कि यह चड़ेगा और यह जो बंदा होगा वो अपनी मैनत से जो चड़ेगा वो एक वार नहीं हजार बार चड़ेगा और तो सीखें समझें पर्खें और अगले में काबिलियत को और ज़्यादा डवलप करने की कोसीज करें ताकि अगले वेकेंसी में सलेक्शन निकलेगा और जिस दिन सानू भूतिया यह रिष्टोदारों की पीट थपता पा करके बोलना की बेटा तेरे अंदर कोई कमी नहीं है उन् मेरें अंदर यह छोटी सी कमी देखने को मिली है और मैं इस कमी को दूर करूंगा Ryabhan में भी कमियां होती है एसी बात नहीं है कि कि सब करो कि कमी जो तैयारी करते हैं उनके नंबर कम आते हैं गिरते हैं सो सवार है मैदाने जंग में वो तिफली क्या गिरे जो गुटनों के बल चलते हैं तो जो गुटनों के बल चलते हैं वो गोड़े से कभी नहीं गिरते हैं गिरता है गुड़ सवार सो बार गुड़ सवारी सीखने के लेकिन आखिरकार वो एक शांदार गुड़ सवार बन जाता है तो इस चीज के लिए फ्रस्टेट नहीं होना है सर में सोड़ा वार फेलो गया कोई बात नहीं तेरे अंदर कबिलियती तब तुने सोड़ा वार फोरं बरा सत्रा वार तुने फोरं बरा है सत्रा नहीं अठार अपकी बार आर पार और हर एक पेपर आपका जिंदगी का पहला पेपर होता आखरी पेपर नहीं होता आखरी पेपर सेलेक्शन वाला होता है तो अपने जोस जुन आपने कॉन्फिडेंस को बरकरार रखना और पडोसी को बोल देना कि मत कर परवा तू आज उनकी जो तु मूतोर जवाब दे दिया था सचीन रमीस तैंदुलकर ने दोरा सतक लगा करके मूतोर जवाब दे दिया था एक उबर में छे चोके लगा करके मूतोर जवाब दे दिया वोल को स्टेडियम से बार डाल करके मूतोर जवाब दे दिया था बस एकजामिनर को उसके उकात कि वो सोच सोच के मर जाएगा तो टेंस नहीं लेनी है मेरे दोस्ट जो बंदे फुल कॉन्फिटेंस में रखो